Hello students, welcome to my YouTube channel. और आज हम डिस्कस करेंगे Reactivity of, uh, series of metals के बारे में। Reactivity series of metals बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके थ्रू ही हमारे पास क्या होता है, हमें पता लगता है कि कौन से जो metals हैं वो ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं और कौन से जो metals हैं वो कम रिएक्टिव होते हैं। ठीक है, तो जब हम केमिकल रिएक्शंस की बात करेंगे, ठीक है, केमिकल रिएक्शंस वाला जब चैप्टर करेंगे तो वहाँ पे हम एक रिएक्शन करते हैं जिसका नाम होता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस और डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस। तो वहाँ पे क्या होता है, ज़्यादा रिएक्टिव मेटल जो होता है वो कम रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस करवा देता है। ठीक है, तो अब जो रिएक्टिव कौन ज़्यादा होगा कौन कम होगा तो वो हमें पता लगता है Reactivity series से। ठीक है, तो Reactivity series of metals, इसके बीच में एक हाइड्रोजन भी आएगा जो एक नॉन मेटल है। ठीक है, तो हम डिस्कस करते हैं तो हमारे पास Reactivity series के अंदर आता है, सबसे पहले होता है पोटेशियम। ठीक है, ये ऐसे जब हम जाते हैं नीचे की तरफ, जब हम जाएंगे, ठीक है, जब नीचे की तरफ हम जाते हैं तो यहाँ से यहाँ तक जो हमारी Reactivity है वो डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, Reactivity डिक्रीज हो जाती है, डिक्रीजेस। ठीक है, यानी कि ये वाला जो पोटेशियम है, के है, वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा और ये जो प्लेटिनम है ये सबसे कम रिएक्टिव होगा। ठीक है, तो मूव करते हैं नेक्स्ट आगे वन बाय वन। सबसे पहले हमारे पास होता है के, के किसका सिंबल होता है, पोटेशियम का। Then N A, N A होता है sodium, then C A that is calcium, M G magnesium, A L aluminium, Z N zinc, F E iron, P B lead, H hydrogen, C U copper, H G mercury, A G silver, A U gold and P T platinum. ठीक है, बस आपने इतने सिंबल्स इनके याद करने हैं कि कौन सा सिंबल किसका होता है, इतना आप याद कर लो। बाकी जो है उसके लिए मैं आपको दो ट्रिक्स बताऊंगी Reactivity series को याद करने के लिए कि फटाफट दो मिनट के अंदर आपकी क्या है Reactivity series, अ, याद हो जाएगी। जैसे देखिए, करीना ना कार मांगे अल्टो जेन फरारी। करीना जो है वो कार नहीं मांग रही है, कौन सी, अल्टो जेन फरारी, फिर भी है क्यों मिली, के यू लिखते हैं ना क्यों को, हमने सी यू लिखा है, क्यों मिली silver Audi platinum. Silver Audi platinum, Audi platinum कोई ब्रांड था, सिल्वर कलर की उसको मिली है, क्यों मिली। ठीक है, करीना जब नहीं मांग रही है कार अल्टो जेन फरारी, फिर भी उसको क्यों मिली, क्यों मिली सिल्वर ऑडी प्लेटिनम। ठीक है, अब करीना का के जो है वो बताएगा हमें, दैट इज सबसे पहले होता है पोटेशियम, ना का एन ए, उसके बाद में होता है सोडियम, कार का सी ए बताएगा कैल्शियम। ठीक है, कार का सी ए हमें बताएगा कैल्शियम, एन ए मतलब सोडियम, के मतलब पोटेशियम, उसके बाद में एम और जी मतलब मैग्नीशियम, या एम से magnesium, A L aluminium, Z और एन जिंक, या जेड से सीधा ही जिंक ले लो। ठीक है, एफ ई आयरन, फरारी से का एफ ई आयरन, यहां से पी और यहां से बी उठाया, पी बी लेड होता है, इसका एच उठाया hydrogen, C you copper, एम से मरकरी, ठीक है, एच जी जो था, एस ये हो गया सिल्वर, पूरा ही आ रहा है। ओडी का ए यू उठाया तो वो है हमारे पास गोल्ड, और प्लेटिनम हमारा वही नाम। तो कैसे याद करना है, करीना ना मांगे कार अल्टो जेन फरारी, फिर भी है क्यों मिली सिल्वर ऑडी प्लेटिनम, ठीक है, फिर भी है क्यों मिली सिल्वर ऑडी प्लेटिनम। क्लियर हुआ? आगे दूसरी है हमारे पास एक ट्रिक और है, ये हमारी ट्रिक नंबर वन थी, और अगर दूसरी हमारे पास है ट्रिक नंबर टू। देखिए, केदारनाथ का माली, केदारनाथ सी ए का माली आलू जरा फीका पकाता है, क्योंकि सी यू के आई है, क्योंकि उसका आपने नहीं लेना, इसीलिए मैंने ब्लैक कलर से लिखा है, क्योंकि उसके हाथ सिल्वर गोल्ड प्लेटिनम के हैं, ठीक है, क्योंकि उसके हाथ किसके हैं, सिल्वर गोल्ड और प्लेटिनम के हैं, चांदी सोने और प्लेटिनम के बने हुए हैं, ठीक है। तो केदारनाथ का के माली, केदारनाथ का माली, ठीक है, तो नाथ का एन ए, का सी ए, माली का एम दैट इज मैग्नीशियम, आलू का ए और L that is aluminium, Z जरा का जिंक, जेड उठाया तो, फीका का एफ और ई आयरन, पकाता का पी बी लेड, ठीक है, है से एच उठाया हाइड्रोजन, क्योंकि से सी यू उठाया कॉपर, हाथ से फिर एच उठाया मरकरी, यहाँ पे एच आता है ना, एच ये मरकरी का, ये हाइड्रोजन का, इसको याद रखना। उसके बाद में सिल्वर पूरा नाम है, गोल्ड पूरा नाम है और प्लेटिनम पूरा नाम है, ठीक है। इन दोनों में से आपको जो ट्रिक आसान लग रही है, जिससे आपको इजीली याद हो रहा है, आप वो दोनों ट्रिक्स को यूज़ करके इसको आप याद कर सकते हो। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी बार आपकी पूछी भी जाएगी, ठीक है, काफ़ी सारे उल्टे पुल्टे करके इसमें से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और जब हम केमिकल रिएक्शंस करेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा जो इसकी इंपॉर्टेंस है वो बढ़ जाती है कि कौन ज़्यादा रिएक्टिव है और कम कौन कम रिएक्टिव है। ये जो होता है ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है और ये जो होता है ये सबसे कम रिएक्टिव होता है, ठीक है। उसके बाद में आज हम डिस्कस करेंगे Ionic compounds के बारे में, ठीक है। Ionic compounds के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। देखो, हमने दो तरह के जो बॉन्ड्स थे प्रीवियस वीडियो के अंदर डिस्कस किए थे। प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने दो तरह के बॉन्ड्स डिस्कस किए थे, that is ionic bond and covalent bond, ठीक है, Ionic bond और तो Ionic compounds किससे बनते हैं हमारे पास, एक मेटल और एक मेटल की जब रिएक्शन, नॉन मेटल की जब रिएक्शन होती है तब बनते हैं, ठीक है। प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था कि जब मेटल किसके साथ रिएक्ट करता है, एक नॉन मेटल के साथ, तो हमारे पास बनते हैं मेटल साल्ट, ठीक है, हमारे पास क्या बनते हैं, मेटल के सॉल्ट। जैसे मैं इस सोडियम को रिएक्ट करवा दूं, सोडियम कोई भी एक मेटल है उसको रिएक्ट करवा दिया मैंने नॉन मेटल क्लोरीन के साथ, ठीक है, तो, तो हमें पता है कि जो सोडियम होता है हमारे पास that is N A positive, ठीक है, और जो क्लोरीन होता है that is C L negative. तो सोडियम जो होता है उसके बाहर वाले शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है ठीक है, और क्लोरीन के बाहर वाले शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इसको अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है। तो ये क्या करता है, इससे अपना एक इलेक्ट्रॉन लेता है और ये हमारे पास बन जाता है एन ए पॉजिटिव बॉन्ड बन के सी एल नेगेटिव। तो अब यहाँ पे देखो पॉजिटिव और नेगेटिव, प्लस और माइनस हमेशा क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। जब हम प्लस और माइनस चार्जेस की बात करते हैं अट्रैक्ट करते हैं, प्लस प्लस रिपेल करेंगे, ठीक है, और माइनस माइनस भी क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है यहाँ पे। तो प्लस और माइनस है ना यहाँ पे, तो प्लस और माइनस होने के कारण इनके अंदर क्या होगी, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होंगी, और यहाँ पे क्या बनेगा, इनके बीच में बॉन्ड फॉर्म हो जाता है एंड दैट इज कॉल्ड, और हमारे पास एक मॉलिक्यूल बनता है किसका, सोडियम क्लोराइड का, ठीक है। तो आपने नाइन्थ क्लास के अंदर पढ़ा होगा कि जितने बाहर वाले शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे वन हो गया, सेवन हो गया, वही हमारे पास क्या होती है, valency of that particular atom, ठीक है। उस चाहे वो मेटल है, चाहे वो नॉन मेटल है, चाहे वो कुछ गैस है, आइडियल गैस जिसको हम बोलते हैं, नोबल गैस, उसके बाहर वाले शेल में, आउटर मोस्ट शेल में, ठीक है, number of electrons in outermost shell वो होती है उसकी वैलेंसी। तो यहाँ सोडियम की वैलेंसी है वन और क्लोरीन की वैलेंसी होगी सेवन। अब ये क्या करेगा, ये ये तो है नहीं कि इसको तो कितने चाहिए, सात इलेक्ट्रॉन्स चाहिए तब इसका ऑक्टेट पूरा होगा। बाहर वाले शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे होंगे, पर ये तो सात से सात है, इसको तो एक से ही हो जाएगा। तो ये क्या करेगा, सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है और इन दोनों के बीच में NaCl के बीच में जो बॉन्ड बनता है, ये जब Ionic compound है अगर हमारे पास, तो इनके बीच में जो बॉन्ड बनेगा that bond is known as ionic bond, ठीक है। अब हम बात करते हैं पहले बॉन्ड की कि बॉन्ड क्या होता है। देखो बॉन्ड की अगर मैं बात करूं तो बॉन्ड हमारे पास होता है force of attraction, force of attraction between atoms of a molecule. एक मॉलिक्यूल के एटम्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगी, मतलब मॉलिक्यूल कब बनता है, जब दो या दो से ज़्यादा एटम्स कंबाइन होते हैं, मतलब ग्रुप ऑफ एटम्स को हम मॉलिक्यूल बोलते हैं ना। जैसे दो हाइड्रोजन कंबाइन होते हैं तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बना, दो ऑक्सीजन कंबाइन होते हैं तो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बना, ठीक है। तो वैसे ही बॉन्ड क्या होता है, force of attraction between the atoms of a molecule. जैसे Ionic bond बना है ना, तो ये जो सोडियम का एटम है और ये जो क्लोरीन का एटम है, इन दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन, क्योंकि प्लस माइनस क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी ना उनके बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में, उसको बोला जाता है बॉन्ड। जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा उतना ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। तो अब बॉन्ड तो ये आ गया, अब हमारे पास आता है टाइप्स इसके, कि बॉन्ड्स के टाइप्स क्या होते हैं। तो बॉन्ड के टाइप्स जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, फर्स्ट इज Ionic bond, पहला हमारा होता है ionic bond, and second one is covalent bond, ठीक है, first is ionic bond, second one is covalent bond. Ionic bond हमारा बनता है किससे? ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। Covalent bond हमारे बनते हैं किससे? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से, ठीक है। यानी कि जब हमने Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव, यानी कि Ionic bond एक मेटल और एक नॉन मेटल के बीच में बनते हैं हमेशा, ठीक है। इसके अंदर लिखना है तो लिख लो, वैसे मैं आपको ऊपर भी बता चुकी हूँ कि Ionic बॉन्ड्स जो है वो हमेशा बनते हैं मेटल और नॉन मेटल के बीच में। तो ये सोडियम क्या करेगा, अपना ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये अपने से क्लोरीन के ऊपर ट्रांसफर कर देता है और हमारे पास बन जाता है NaCl। पर ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को शेयर करते हैं। कैसे करेंगे, मान लो ये एक हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के बाहर वाले शेल में, और ये हमारे पास दूसरा हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन के बाहर वाले शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसके भी बाहर वाले शेल में एक इलेक्ट्रॉन होगा, ये हाइड्रोजन है, एक ये हाइड्रोजन है। अब देखो हमारे पास होने कितने चाहिए, बाहर वाले में या तो दो हो सकते हैं या आठ हो सकते हैं, फिर आठ हो सकते हैं और फिर एटीन हो सकते हैं। तो अब ये एक है, एक के दो होंगे तो हाइड्रोजन जो है वो स्टेबल हो जाएगा। स्टेबिलिटी के लिए क्या चाहिए, या तो बाहर वाले शेल में दो इलेक्ट्रॉन हो या आठ हो या एटीन हो, ठीक है। स्टेबिलिटी के लिए ये चाहिए हमें। तो इसके पास क्या एक एक है, तो ये क्या करेंगे, अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे और कैसे आ जाएंगे ऐसे, ये पहले वाला हाइड्रोजन, ये दूसरे वाला हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये भी हाइड्रोजन, और ये क्या करेंगे, इनके पास वन और वन, टू इलेक्ट्रॉन्स थे, तो ये क्या करेंगे, इन दोनों को शेयर कर लेंगे। अब ये वाला हाइड्रोजन सोचेगा कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन मेरे हैं, ये वाला हाइड्रोजन सोचेगा कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन मेरे हैं, और हमारे पास यहाँ पे बन जाता है एच टू, यानी कि Covalent bond की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। उसके अलावा अगर इसकी बात की जाए कि Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव, जैसे मैंने आपको बताया कि प्लस माइनस, प्लस और माइनस चार्जेस आ गए ना। अब यहाँ पे जो हमारा Na पॉजिटिव है ना, that is known as cation, ये होता है कैटायन, वो आयन जिसके ऊपर प्लस का साइन होता है, और Cl नेगेटिव होता है एनायन, वो आयन जिसके ऊपर नेगेटिव का साइन होता है। याद करने के लिए देखो, ए से क्या होता है, ऐड, पर आपने उसका उल्टा करना है, सब्ट्रैक्ट। तो जिसके ऊपर सब्ट्रैक्ट का साइन होता है वो होता है एनायन, जिसके ऊपर प्लस का साइन होता है वो होता है कैटायन, ठीक है। ये हो गया। यहाँ पे जब आप इलेक्ट्रोलाइसिस करते हो छोटी क्लासेस में, वहां पे आपको एनोड, कैथोड, एनायन, कैटायन बताया जाता है। तो आयंस में क्या हो गया, कैटायन जिसके ऊपर प्लस का साइन होता है, आयंस यानी कि जिनके ऊपर नेगेटिव का साइन होता है। और ये जब चा-, इन दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन होगी ना, प्लस और माइनस चार्जेस आ गए अब इसके ऊपर, इनके बीच में जो अट्रैक्शन होती है that attraction is called electrostatic force. इनके बीच में क्या लगेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक वो फोर्स होता है दो, जो दो चार्जेस के बीच में लगेगा जब वो दोनों रेस्ट के ऊपर होंगे, ठीक है, जब वो चल नहीं रहे होंगे तब जो फोर्स लगेगा।
तो ये तो हमारे पास होगी किसकी, हमने पढ़ लिया Ionic compounds क्या होते हैं, दूसरा Ionic bond क्या होता है, बॉन्ड क्या होता है और बॉन्ड के टाइप्स क्या होते हैं और कैसे कैसे वो बनते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कि जो हमारे पास Ionic compounds बने हैं उनकी प्रॉपर्टीज क्या-क्या होती हैं, यानी कि Properties of ionic compounds. एक क्वेश्चन निकलता है इसमें से, important question, properties of ionic compound क्या निकलता है वो मैं आपको बताऊंगी, Properties of ionic compounds, ठीक है। अब देखो Properties of ionic compound में सबसे पहले हम इनके नेचर की बात करेंगे कि इनका फिजिकल नेचर क्या होता है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इनका फिजिकल नेचर। फिजिकल नेचर की बात हम यहाँ पे करेंगे। फिजिकल नेचर का मतलब क्या होता है कि ये दिखने में कैसे होते हैं, सॉलिड होते हैं, लिक्विड होते हैं, हार्ड होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, टूट जाते हैं या शीट के अंदर मेलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं या ब्रिटल होते हैं, क्या क्या होता है, यानी कि फिजिकल प्रॉपर्टीज हमने इनकी डिस्कस करनी है, जैसे मेटल्स और Non Metals की। तो सबसे पहली बात, ये क्या होते हैं, सॉलिड होते हैं। दूसरा, ये हार्ड होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि इनके बीच में क्या लग रहे होते हैं, स्ट्रॉन्ग फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन लग रहे होते हैं। Na positive और Cl नेगेटिव के बीच में मैंने आपको बताया था कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन लगेंगे, तो स्ट्रॉन्ग फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन के कारण ये क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। दूसरा, ये हमारे पास क्या होते हैं, ब्रिटल होते हैं। ब्रिटल यानी कि अगर इनके ऊपर प्रेशर लगाया जाएगा, फोर्स लगाया जाएगा, किसी चीज़ से इनको पीटा जाएगा या किसी चीज़ से इनके ऊपर, अ, प्रहार किया जाएगा, इनको मारा जाएगा, तो ये टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास आता है जहां से हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलता है, मेल्टिंग पॉइंट यानी कि एमपी एंड बॉइलिंग पॉइंट यानी कि बीपी, यानी कि इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है और बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है। इसमें से हमारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलता है और वो क्वेश्चन मैं बताती हूँ क्या निकलता है। इससे पहले हम देख लेते हैं कि इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता क्या है। तो इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट देखने पे दोनों ही क्या होते हैं, हाई एमपी होता है यानी कि melting point and high BP होता है, ठीक है। यानी कि मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही हाई होते हैं। क्यों? क्योंकि देखो हमने बोला कि स्ट्रॉन्ग फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन लगेंगे, इनके बीच में क्या लगते हैं, स्ट्रॉन्ग फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन लगते हैं, ठीक है। तो अब स्ट्रॉन्ग फोर्स है, जितना ज़्यादा फोर्स स्ट्रॉन्ग होगा उतना ज़्यादा जो बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग होगा, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा। और जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा उतना ज़्यादा आपको काम करना पड़ेगा, उतनी ज़्यादा आपको एनर्जी देनी पड़ेगी उसको तोड़ने के लिए, टू ब्रेक द बॉन्ड, ठीक है। ग्रेटर एनर्जी या more energy is required, greater energy required Energy required to break bond, bond को तोड़ने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी। अब ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी, एनर्जी किसके फॉर्म में अगर हम सप्लाई करें, हीट की फॉर्म में सप्लाई करें, तो किसी चीज़ को गर्म करते हैं तो क्या कर जाती है, या तो पिघल जाती है या उबल जाती है। तो ज़्यादा एनर्जी सप्लाई करेंगे तो इनका हाई एमपी और हाई बीपी होगा, ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी, ज़्यादा यानी कि हाई, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा ये निकलता है, ये चाहे आप नोट कर लें, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि जो melting point and boiling point of ionic compounds, ionic compounds का जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है वो हाई क्यों होता है, कंपाउंड इज हाई वाई। ये एक क्वेश्चन निकलता है हर बार पेपर में, मोस्ट ऑफ द टाइम ये टू थ्री या फोर मार्क्स के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो होते हैं वो Ionic कंपाउंड के ग्रेटर क्यों होते हैं, क्योंकि उनके बीच में स्ट्रॉन्ग फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती है, जिसकी वजह से उनके बीच में जो बॉन्ड बनता है वो स्ट्रॉन्ग बनता है, और उस स्ट्रॉन्ग बॉन्ड को तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी हमें चाहिए होती है, और उस वजह से उनका एमपी और बीपी यानी कि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट इनकी प्रॉपर्टी है, थर्ड प्रॉपर्टी के ऊपर अगर हम मूव करते हैं, दैट इज सॉल्युबिलिटी, यानी कि ये सॉल्युबल होते हैं या नहीं, यानी कि नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज सॉल्युबिलिटी। अब ये क्या होते हैं, देखो सॉल्युबल वाटर के अंदर सॉल्युबल होंगे, ठीक है, सॉल्युबल इन वाटर, पानी के अंदर ये सॉल्युबल होते हैं, पर इनसॉल्युबल होते हैं किसके अंदर, इनसॉल्युबल इन, जैसे हमारे ऑयल्स होते हैं ना, जैसे कैरोसिन हो गया, मिट्टी का तेल हो गया, पेट्रोल हो गया, इनके अंदर ये घुलते नहीं हैं, सॉल्युबल नहीं होते हैं, ठीक है। उसके बाद में होता है कि ये इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं या बैड कंडक्टर। तो next property that is fourth property is conduction of electricity, यानी कि कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्शन। तो एक चीज देखिए, हमने बोला कि Ionic compounds हमारे क्या होते हैं, सॉलिड होते हैं, ठीक है, सॉलिड होते हैं, पर सॉलिड फॉर्म के अंदर ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेंगे, डू नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। जब तक हमारे Ionic कंपाउंड सॉलिड हैं तब तक वो क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि वो सॉलिड है और सॉलिड के अंदर आपको पता है जो भी सॉलिड होते हैं उनके ऐसे मॉलिक्यूल एक साथ पड़े होते हैं, उनकी जो डेंसिटी होती है वो ज़्यादा होती है। स्टेट्स ऑफ मैटर में आप पिछले साल पढ़ के आए हो। तो ये यहाँ से मूव, यहाँ मूव कैसे करेगा, क्योंकि जगह ही नहीं है। तो जो आयंस होते हैं ना, आयंस की जो मूवमेंट होती है, ion movement is not possible, is not possible. अब आयन की मूवमेंट नहीं होगी तो करंट किसके कारण आता है, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट के कारण ही तो आता है। फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम करंट बोलते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन या आयन कोई मूव ही नहीं कर रहा, ना प्लस का चार्ज मूव कर रहा है या ना माइनस का चार्ज, तो इलेक्ट्रॉन करंट आएगा कहाँ से? तो ये सॉलिड स्टेट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं, बट मोल्टन स्टेट के अंदर करते हैं। मोल्टन यानी कि पिघली हुई अवस्था के अंदर करेंगे, सॉलिड स्टेट के अंदर कंडक्शन नहीं करते हैं। मोल, जो मोल्टन स्टेट होती है उसके अंदर ये क्या करते हैं, कंडक्ट करते हैं, कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी। क्योंकि मोल्टन स्टेट अगर हम पिघली हुई अवस्था का बात करते हैं तो वो हमारे पास आती है लिक्विड के अंदर, और लिक्विड्स के अंदर क्या होता है, हमारे पास डेंसिटी सॉलिड से थोड़ी कम हो जाती है, और डेंसिटी सॉलिड से थोड़ी कम हो जाती है तो यहाँ से यहाँ जो आयंस की मूवमेंट है वो हो जाती है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, लिक्विड्स के अंदर जो आयंस की मूवमेंट है, आयन मूवमेंट जो होती है इज पॉसिबल, आयंस की मूवमेंट पॉसिबल होती है, और इसी वजह से हमारे पास क्या होता है, ये करंट को कंडक्ट या इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आयंस जो है वो फ्रीली मूव करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गए आज Ionic compounds की डिस्कशन और Reactivity series की डिस्कशन, ठीक है। दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं टेंथ क्लास के अंदर। इनमें से एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा निकल, बाद निकलता है, ठीक है, या तो Ionic कंपाउंड में से या Reactivity series में से। और जब हम केमिकल रिएक्शंस करेंगे तब आपकी Reactivity जो सीरीज़ है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे कि मेटल्स को एग्जैक्ट कैसे किया जाता है, हम मेटल्स को कैसे ऑब्टेन करते हैं, जैसे आयरन हो गया, लोहा हो गया, तांबा हो गया, वो हमें कैसे मिलते हैं, तो उनकी डिस्कशन हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे।